हेलो दोस्तों, the Civil Point के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका फिर एक बार हार्दिक अभिनंदन है। लेक्चर नंबर आठ है क्यू एस सी सेकेंड अपन कर रहे हैं। उसके अंदर आज करने वाले हैं slab culvert, ठीक है? Slab culvert 1.5 मीटर स्पान का एस्टिमेशन, ठीक है? तो चलो स्टार्ट करते हैं अब। हालचाल सुना दो थोड़ी सी, कैसे हो भाई? हम्म, अब तो लॉकडाउन भी बढ़ गया, लोग नहीं कर रहे हो। देखो पढ़ते रहना यार, एक तो आपका सिक्स सेमेस्टर है है ना? बड़ी बड़ी संकट की घड़ी है आप लोग के लिए तो। <laughs> है कि नहीं? मतलब अगर आप फोर्थ में होते या सेकंड में होते तो आपका कुछ चांस था कि आपको जनरल प्रमोशन दी जा सकती थी, बट अब तो कोई चांस नहीं ना। पेपर तो लेंगे ही लेंगे आपका। और वैसे भी भैया पॉली वालों को क्या ही करें, हैं आर जी पी वालों का क्या ही करें, कोई भरोसा नहीं। बताओ लॉकडाउन चल रहा है और अपन लोग अभी मिड टेस्ट दे रहे हो, दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो, है ना? तो पेपर तो होगा ही भाई, तो लगे हाँ सीख भी लो थोड़ा सा, है कि नहीं? बाद में ही काम देगा तो पड़ेगा, सीधी सी बात है। उसी सीरीज में आज अपन पढ़ रहे हैं क्या, slab culvert. चलो देख लेते हैं भाई slab culvert के अंदर है क्या चीज़, है ना? काफ़ी लोग को समझ आती है इसके अंदर, इसके एस्टिमेशन में दिखने बस में ऐसा है इतना आपको है, बाकी है आसान, ठीक है, बहुत ही आसान है। देखो चलो तो यार पढ़ने पहले ना बस वीडियो देख के लेट, लेटे लेटे थोड़ी सी मेहनत आप लोग भी कर लो, है कि नहीं? तो क्या करना है आप लोग को, सबसे पहले आप इसकी एक इसका सोल्यूशन ओपन कर लो अपने पास, ठीक है। ये बी एन दत्ता का पेज नंबर कौन सा है, page number three seventy five, three seventy five open कर लो और अपने पास रख लो भाई, ठीक है। क्या होता है भाई जानते हो, pipe culvert, sorry slab culvert है, ठीक है। देखो culvert तीन चार प्रकार के पढ़ेंगे अपन। पहला तो पाइप culvert होगा, एक slab culvert होगा। जनरली आपके पेपर में यही क्वेश्चन आता है, slab culvert का ही आता है। इसके बाद बल्कि डैम के क्वेश्चन पढ़ेंगे अपन, है ना, आर्च डैम वगैरह के। तो आर्च culvert भी एक्चुअली पूछा जाता है, ठीक है, आर्च culvert भी पूछा जाता है। पाइप culvert और slab culvert, तीन में से दो ही आप ज़्यादातर इंपॉर्टेंट आपका slab culvert ही है। उसके बाद कभी कभी ऐसा चांस है कि आपका आर्च culvert पूछ लेता, तो अभी मैं नेक्स्ट लेक्चर पे करवाऊंगा, ठीक है, घबराओ नहीं आप। तो चलो स्टार्ट कर लेते हैं अभी। और हाँ, जैसा कि मैं बताया आप लोग को कि यार अपना ये जो क्यू एस सी का मैंने सारे डेमो लेक्चर अपलोड कर दिया ऑलरेडी, किस पे, ऑलरेडी आपके यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड है, ठीक है। तो और ये जो लेक्चर है आपको ये मिल जाएंगे मेरे, जो बाकी सारे लेक्चर हैं आपको मिल जाएंगे मेरे प्राइवेट फेसबुक ग्रुप पर। और उसको ज्वाइन करने के लिए आपको मेरा सब्सक्रिप्शन कोर्स लेना होगा, जो कि मैंने बहुत ही कम रखा हुआ है, ठीक है। ओनली एट हंड्रेड रुपीज़ आप पे करके, ठीक है, एट हंड्रेड रुपीज़ आप पे करके पूरा क्यू एस सी आप का क्यू एस सी का कोर्स ले सकते हो। और जो भी आपके डाउट हो मेरे से आप पूछ सकते हो पर्सनली व्हाट्सएप ग्रुप पर, ठीक है। और आपको कांटेक्ट करने के लिए nine one seven nine Four one seven four double zero, इस वाले नंबर पर कांटेक्ट करना है, अपना व्हाट्सअप करना अगर आप पूरा कोर्स लेना चाहते हो तो, ठीक है। अब चलो ज़्यादा बातें नहीं, अब स्टार्ट करेंगे डायरेक्ट इसका एस्टिमेशन। तो सबसे पहले सोल्यूशन अपने पास ओपन करके आप लोग रख लो भाई। ओके, तो देखो इसके अंदर सबसे पहले आपको क्या देखना है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा पहले ये बताओ मेरे को, क्वालिटी कैसी है। कभी कभी यार क्वालिटी ख़राब हो जाती है ना, तो देख लो पहले। देखो ये क्या है, पाइप culvert है, ठीक है, पाइप culvert है। culvert मतलब सीधे समझ लो पुलिया है, पाइप नहीं सॉरी यार, slab culvert है, ठीक है, slab culvert है। पुलिया समझते हो भाई, आप रास्ते से जा रहे थे, ठीक है, रास्ते से जा रहे थे, कैसे जा रहे थे, ऐसे इधर से ऐसे रास्ता जा रहे थे, ठीक है, आप इधर से जा रहे थे, ये मान लो एक रास्ता है, आप इधर से जा रहे हो, ठीक है, बढ़िया हँसते हँसते रास्ते से जा रहे थे, किसी से मिलने जा रहे थे मान लो, रास्ते से ऐसे कोई नदी छोटी सी बह रही थी, कोई नाला बह रहा था, ठीक है, नाला बह रहा था, तो क्या किया गया, यहाँ पर एक पाइप culvert बना दिया गया, ठीक है, ऐसे पाइप मैं बार बार बोल रहा हूँ, एक्चुअली slab culvert है, ठीक है, आप लोग ध्यान मत देना, ये क्या है एक्चुअली slab culvert करके एक slab culvert यहाँ पास बना दिया गया और इसके ऊपर ऐसे छत डाल दी गई, ठीक है। चलो छत का कलर चेंज कर लेते हैं, ऐसे इसके ऊपर एक क्या डाल दी गई, ऐसे ऐसे छत डाल दी गई, ठीक है, ऐसे। अब आप यहाँ से अपनी गाड़ी लेकर के सीधा जा पाओगे, क्योंकि बीच में बरसात हो गई तो नाला आ जाता था ना, तो बीच में क्या कर दिया, पुलिया बना दी। अब आप ऐसे ऐसे जा पाओगे, क्लियर है, ऐसे करके आप जा पाओगे बढ़िया हँसते हँसते रास्ते से ऐसे इधर आप जा पाओगे। तो ऐसे क्या कर दिया गया, यहाँ पास एक culvert बना दिया गया है, ठीक है। तो ऐसे करके आप इधर क्रॉस कर जाओगे अब, ठीक है दोस्त। अगर नहीं बनता स्लैब स्लैब तो आपको दिक्कत हो जाती, क्रॉस ना कर पाते। और एक्चुअली में नाली किधर से बह रही है, जो आपका नाला है वो किधर से बह रहा है, वो आपका जा रहा है ऐसे, ये नाला जा रहा है आपको, पानी इधर से ऐसे जा रहा है और आप ऐसे जा रहे हो, ठीक है। अब आगे बात समझ में, लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया? चलो ठीक है, अब इसके कुछ एलिमेंट जान लेते हैं, क्या क्या बोलते हैं इनको, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट। देखो दोस्त, ये जो इसकी दीवार है ना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये सीधा सीधा वाला, ये दीवार, ठीक है, ये और इसकी ये वाली दीवार, इन दोनों दीवारों को बोलते हैं अपन अबटमेंट। क्या बोलते हैं? अबटमेंट्स, ठीक है। इनके नंबर्स कितने हो गए, एक और दो, ठीक है, कितने नंबर हो गए टोटल, एक और दो। तो दोनों क्या है ये आपके अबटमेंट, अबटमेंट, ठीक है, ये दोनों अबटमेंट हो गए, क्लियर बात। इसके बाद ये जो आपका बचा वाला पोर्शन ना, इतना वाला पार्ट, ये इधर और आपका ये इधर और आपका ये इधर और आपका ये इधर, ये जो चारों कोनों पर आपको दिखाई दे रहे हैं, ये आपके कहलाते हैं भाई विंग बॉल। क्या कहलाते हैं? विंग बॉल। ये आपका है विंग वॉल, ठीक है। तो बीच वाला आपके अबटमेंट हो गए, ये आपके हो गए विंग वॉल, ठीक है भाई, क्लियर हो गई बात। अच्छा अब देखो मेरी बात सुनो, अब सबसे पहले अपन करते क्या भाई, कोई भी अपन सिविल इंजीनियरिंग अगर स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो बनता किसके अंदर है, धरती के ऊपर, ठीक है। सारा जो लोड है धरती माँ ही सहने वाली है, ठीक है। सनी सनी लियोनी याद आ रही एक्चुअली, सनी देओल का डायलॉग, ठीक है, सनी देओल का डायलॉग आपने सुना है, ये धरती मेरी माँ है, नहीं नहीं सनी देओल नहीं एक्चुअली सुनील शेट्टी का, ठीक है, सुनील शेट्टी का डायलॉग है ना, ये धरती मेरी माँ है, सुना ना, ये धरती मेरी माँ है, ये कुछ वैसे ही है कि धरती हम सबकी माँ है, और ये जो सिविल इंजीनियरिंग के अंदर सारा स्ट्रक्चर है ना, हम लोग इसी धरती को ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है, इसी पृथ्वी को ट्रांसफ़र करते हैं। तो सबसे पहले ट्रांसफ़र करने के लिए आपको एक हार्ड स्ट्रेटा चाहिए, है ना। आप ऐसे पृथ्वी के सरफेस पे नहीं रख सकते हो, क्योंकि रखोगे तो आपका स्ट्रक्चर कोलैप्स हो जाएगा। क्यों कोलैप्स हो जाएगा भाई? इसलिए हो जाएगा कोलैप्स क्योंकि जो ऊपर की सॉइल होती है वो वेदर्ड सॉइल होती है, मौसम से जुड़ी हुई रहती है, एटमॉस्फेयर के संपर्क में रहती है, तो इसकी स्ट्रेंथ उतनी नहीं रहती जितनी कि हमें ज़रूरत है अपने सिविल इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर में, सिविल इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर के लोड को सहन करवा सके। जितनी स्ट्रेंथ हमको चाहिए उतनी इस वेदर्ड सॉइल में नहीं रहती है, जो कि संपर्क में रहती है किसके, एटमॉस्फेयर के, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इस वेदर्ड सॉइल को हटा देते हैं, हटा के फेंक देते हैं लगभग एक मीटर तक, और इसके नीचे जो सॉइल निकलती है वो थोड़ी सी ऊपर की अपेक्षा थोड़ी अच्छी रहती है, ठोस रहती है। अगर नहीं रहती ठोस तो अपन लोग मतलब नॉर्मल से थोड़ी ठोस ही रहती है। फिर इसके नीचे एक अपन फुटिंग बनाते हैं, कंक्रीट का एक बेड डालते हैं, वहाँ से हार्ड स्ट्रेटा प्राप्त करते हैं, इसके ऊपर फिर अपना स्ट्रक्चर का लोड रख देते हैं, ठीक है। तो ये मोटिव है। तो सबसे पहले जब भी अपन कोई स्ट्रक्चर बनाएं तो इसके पहले क्या करेंगे, अपन करेंगे इसके अंदर अर्थवर्क इन एक्सकावेशन, ठीक है। अर्थवर्क, अब अर्थवर्क कहाँ कहाँ होगा दोस्त, पहली चीज़ तो ये समझना पड़ेगा। तो अर्थवर्क होगा आपके इन अबटमेंट्स के नीचे, इन दोनों अबटमेंट्स के नीचे, और ये चारों विंग वॉल के नीचे, ठीक है, इन चारों विंग वॉल के नीचे और एक अबटमेंट, ये दोनों अबटमेंट के नीचे। अब कितना कितना होगा देखेंगे। तो देखो आपको तीन डाय-, तीन डायग्राम दिए रहेंगे वहाँ पे, ठीक है, तीन डायग्राम दिए हुए हैं। कौन कौन से? पहली चीज़ तो आपका ये हो गया प्लान, ये जो आपको इतना वाला पार्ट दिख रहा है ये आपका प्लान है, ठीक है। अब ऊपर से कट करके देखिए, एक्चुअली सेक्शनल प्लान है, ठीक है। ये आपका ऐसे कट किया हुआ है, ये और ये, ये ऐसे कट करके ये वाला बनाया हुआ है, ठीक है। एक प्रकार का सेक्शनल व्यू है इसका, ठीक है, sectional view, longitudinal sectional view है, ठीक है। ये लॉन्गिट्यूडनल लंबाई की अकॉर्डिंग कट करके बनाया ना, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन मतलब ऐसे कटा हुआ है इसलिए सेक्शनल दिखा रहा है। ये आपका सेक्शनल एलिवेशन है, ठीक है। ये वाला पार्ट जो है आपका, ये आपका सेक्शनल एलिवेशन, सेक्शनल एलिवेशन मतलब ऐसे पूरा पूरा कट किया हुआ है, ऐसे एक्स एक्स सेक्शन बोल देता हूँ इसको। तो ये कैसे प्राप्त होता है आपको, ये वाला मिलता है, ठीक है। ये तीन व्यू दिए हुए हैं, यहीं से इन्हीं को देख देख कर अपने को सारे डायग्राम का क्या करना है, एस्टिमेशन कर लेना है, ठीक है। इन्हीं तो ये आपका जो क्या है, ये वाला पार्ट आपका सेक्शनल एलिवेशन है, ये वाला पार्ट आपका, ये वाला पार्ट आपका सेक्शनल लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है, और ये वाला आपका sectional plan, half section plan है, क्लियर। तो ऐसे करके तीन डायग्राम आपको दिए हुए हैं, ठीक है दोस्त। अब आपको कुछ कुछ आइडिया लगे कि नहीं लगा, बोलो बताओ। हाँ ठीक है। अब देखो यहाँ से, अब इसमें समझने वाली बात ये है कि सबसे पहले अपन करेंगे क्या, अर्थ वर्किंग एस्कावेशन करेंगे, ठीक है। देखो डायग्राम अपने पास रखना आप लोग, क्योंकि यार इसमें ना दोनों चीज़ें एक्चुअली पॉसिबल नहीं हो पाती हैं, है ना। मैं समझाने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ, but it's not possible to, इसको समझाना बिल्कुल भी संभव नहीं है एक साथ, है ना। चलो सबसे पहले आप एक टेबल बना लो। टेबल में कैसे बनाओगे भाई, वही जो जो बनाते हैं आइटम नंबर पर्टिकुलर, अब आइटम नंबर, लेंथ, विड्थ, ये सारा कुछ आप बना लो। फर्स्ट हेडिंग डालो क्या, अर्थ वर्किंग एक्सकावेशन। अब अर्थ वर्किंग एक्सकावेशन आप कहाँ करोगे, अपार्टमेंट के नीचे और अपार्टमेंट के नीचे और विंग वॉल के नीचे। तो in earth working excavation in foundation, और पहला डाल देना अपार्टमेंट। अच्छा अपार्टमेंट कितने हैं नंबर्स में आपके, दो है ना, अभी देखिए अपन ने दो हैं तो दो डाल दिए। अच्छा इनकी लेंथ कितनी है, देखो भाई लेंथ कितनी है यहाँ पे, ये देखो, ठीक है, यहाँ पे दिख रही है चार अस्सी तो यहाँ तक लिया हुआ है, पंद्रह सेंटीमीटर इधर का और पंद्रह सेंटीमीटर ऊपर का, ठीक है, ये पंद्रह सेंटीमीटर, टोटल कितने हो गए तीस सेंटीमीटर। तो फोर पॉइंट एट जीरो और प्लस थर्टी कितना हो गया बताओ, फाइव पॉइंट वन जीरो हो गया। तो लेंथ कितनी हो गई इसकी, five point one zero. Width कितनी भाई बताओ, यहाँ से ये वाली विड्थ कितनी दिख रही है आपको, दिया हुआ है सत्तर सेंटीमीटर साफ साफ, है ना, सत्तर सेंटीमीटर, तो विड्थ आपको सत्तर सेंटीमीटर। अच्छा डेप्थ कितनी है भाई, कितनी की आप एक्सकवेशन कर रहे हो, तो एक्सकवेशन हमेशा ग्राउंड लेवल के नीचे किया जाता है। आपकी यहाँ से देखोगे आप ये वाले सेक्शन पे, सेक्शनल एलिवेशन पे, तो ये आपका ग्राउंड लेवल दिख रहा है क्या, ग्राउंड लेवल दिख रहा है, ग्राउंड लेवल के नीचे कितना है, तीस तीस दूनी साठ है टोटल दिख रहा है आपको, तीस और तीस साठ, तो आपको डेप्थ भी पता चल गई, ठीक है, डेप्थ भी पता चल गई। तो देख सकते हो आप यहाँ से पाँच दस की तो लेंथ, सत्तर की विड्थ और ये साठ की, टोटल आपने इसकी क्वांटिटी निकाल ली। पहला पॉइंट क्लियर हो गया भाई। अब बात आते हैं विंग वॉल पे। विंग वॉल आपकी संख्या में कितनी है, चार बना दी, ठीक है। विंग वॉल की, विंग वॉल चूंकि आपका ये वाला पार्ट है, लेंथ यहाँ से एक बीस साफ साफ दिख रही है, one point two zero metre. इसकी जो विड्थ है वो कितनी, सेवेंटी दिख रही है, और डेप्थ तो आपकी वही होगी ग्राउंड लेवल के नीचे सिक्सटी, बस कर देना है आपको। वन ट्वेंटी देख लो यहाँ पे वही किया हुआ है, फोर है, वन ट्वेंटी, सेवेंटी और ये सिक्सटी। इसके बाद टोटल आपको एक्सकवेशन निकाल देना है। इन तीनों का आपस में मल्टीप्लाई करके आपने टोटल क्वांटिटी निकाली और इसके बाद सिक्स थर्टी आपकी टोटल आ गई क्या, quantity of earth work in excavation. कोई दिक्कत बोलो नहीं ना, चलो आगे चलते हैं। इसके बाद आती है सीमेंट कंक्रीटिंग। अच्छा इसके जस्ट ऊपर अपन क्या करते हैं, सीमेंट कंक्रीटिंग एक हार्ड स्ट्रेटा के लिए जिसके ऊपर अपन लोडिंग रख सकें, ठीक है, तो वो करेंगे। इसका रेशियो कितना दिया है, one three six in foundation with stone ballast भी है, ठीक है, विथ स्टोन बैलास्ट के साथ, किसके अंदर, अपार्टमेंट के अंदर। अब देखो जितने पर आपने एक्सकवेशन किया वहाँ पूरे पे आपको डालनी है कंक्रीटिंग, बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत नहीं। तो दो अपार्टमेंट है, लेंथ आपने फाइव पॉइंट वन जीरो के एक्सकवेशन किया था, फाइव पॉइंट वन जीरो पर कर दी कंक्रीटिंग। चौड़ाई सेम होगी, जितनी चौड़ाई आपने एक्सकवेशन किया उतने में पूरे में कंक्रीट डालेंगे। अंतर सिर्फ आता है डेप्थ के अंदर, भाई आपने सिक्सटी सेंटीमीटर की डेप्थ का एक्सकवेशन किया तो पूरे में कंक्रीटिंग भरेंगे नहीं, आधे पे भर देते हैं थर्टी सेंटीमीटर पे।
अभी पता कैसे चलेगा कि आपको देखना पड़ेगा, पता है कहाँ सेक्शन पे, ये देखो ये आपको वहाँ पे इसलिए दिया हुआ है, आप देख सकते हो ना यहाँ पे, ये देखो थर्टी सेंटीमीटर यहाँ पे दिख रहा है थर्टी सेंटीमीटर, ये थर्टी सेंटीमीटर, इसी के अंदर आपकी ये कंक्रीटिंग वाली लेयर दिख रही है ना, इसलिए यहाँ पर अपन ने थर्टी लिया हुआ है, ठीक है। ऐसे आप नहीं मान लेना कि आधे पे की है, देख के बनाना, ठीक है। एस्टिमेशन मतलब देख के सारा कुछ करना रहता है। इसके बाद क्या करेंगे, सभी का आपस में मल्टीप्लाई करके आप यहाँ से ये वाली क्वांटिटी फाइंड कर सकते हो, ठीक है दोस्त। अच्छा, अब इसके बाद कौन सी बात आती है, विंग वॉल की। विंग वॉल कितने नंबर में आपके चार हैं, लेंथ कितनी थी वन पॉइंट टू जीरो थी, सत्तर इसका क्या था लेंथ था, और थर्टी क्या है भाई इसकी थर्टी, उसके अंदर भी विंग वॉल के नीचे भी थर्टी सेंटीमीटर डेप्थ का कंक्रीटिंग करी गई, इसलिए इतना हो गया। सबका आपस में मल्टीप्लाई करके अपन क्वांटिटी निकाल लेंगे, कितनी आ रही है वन पॉइंट वन जीरो। इतना करने के बाद बस कंक्रीटिंग इतनी जगह ही करनी है, तो आपने टोटल कंक्रीटिंग भी निकाल ली। ये दो चीज़ क्लियर हो गई ना, कोई दिक्कत नहीं ना, ठीक है। ओके दोस्तों, ठीक है, तो दो चीज़ अपन निकाल ली। तीसरी चीज़ क्या है इसके अंदर, फर्स्ट क्लास ब्रिक वर्क। अब कहाँ पास ब्रिक वर्क होगा, अपार्टमेंट की दीवारों पर और विंग वॉल की दीवारों पर, ठीक है। इसके ऊपर फिर स्लैब डाल देते हैं अपन, फिर स्लैब के ऊपर अपन पैरापिट बनाते हैं। पैरापिट मतलब दोनों तरफ अपने छत के ऊपर भी पैरापिट देखा होगा आप, उसको पकड़ खड़े रहते हो ना, रेलिंग जिसको बोलते हैं, गिर ना जाओ कहीं नीचे। आप रात बिरात आप जा रहे हो छत पे चले गए, अब आपके उधर पैरापिट नहीं बना हुआ है, है ना, और आप टहलते टहलते गिर जाओ नीचे, है ना, तो ना गिरो, इसलिए पैरापिट बना देते हैं। वैसे रोड के अंदर होता है, गाड़ियाँ आ रही हैं, ठीक है, अब उसमें भी कुछ लोग आ रहे हैं, इधर उधर बह के गिर ना जाए नदी में, इसलिए दोनों तरफ पैरापिट बना देते हैं, तो उसकी दीवार पर अपने को ब्रिक वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। चलो देखते हैं, तो सबसे पहले अंदर किसके अंदर बात करेंगे, अपार्टमेंट के अंदर एक चार का मोटार, सीमेंट मोटार मिला करके, ठीक है दोस्त। तो समझ लेते हैं भाई इसके अंदर क्या हाल चाल। देखो भाई ब्रिक वर्क कहाँ से स्टार्ट करेंगे, ब्रिक वर्क अपन स्टार्ट करेंगे जस्ट इसके ऊपर से, यहाँ से, तो थर्टी सेंटीमीटर का नीचे किया होगा, एक मीटर का ये वाला पार्ट हुआ, और ये स्लैब भी जहाँ पास स्लैब डाली वहाँ पास तो नहीं होगा, स्लैब का अपन बाद में डिडक्ट करेंगे, इसलिए इसको भी मान लेते हैं। तो बीस सेंटीमीटर इसको भी जोड़ लो, टोटल कितने हो गया आपका one fifty, one point five zero metre. Total one point five zero metre height पर करना है, कितनी चौड़ाई का करना है, थर्टी सेंटीमीटर पर, ठीक है। और अपार्टमेंट पे कर रहे हैं तो अपार्टमेंट की लेंथ कितनी है आपकी, अपार्टमेंट की लेंथ कितनी है आपकी फोर पॉइंट एट जीरो मीटर, ठीक है। एक्चुअली में लेंथ इतनी है, एस्कावेशन अपन ने पंद्रह पंद्रह दोनों तरफ एक्स्ट्रा लेकर किया हुआ था ना, यहाँ तक लिया हुआ था, लेकिन जब दीवार बनाएंगे फोर पॉइंट एट जीरो का ही बनाएंगे। तो देखो अपार्टमेंट के अंदर, अपार्टमेंट के अंदर आ जाओ आप, ये देखो दो दीवारें अपार्टमेंट की हैं, लेंथ फोर पॉइंट एट जीरो लिया है, चालीस की दीवार है, हाँ हाँ चालीस की दीवार ना, ठीक तो है, ओके ठीक है। जो यहाँ पास ब्रिक वर्क करा हुआ है ये चालीस की दीवार करा हुआ है, ठीक है, चालीस सेंटीमीटर की ब्रिक वर्क है, देखो यहाँ पे देखो ये चालीस सेंटीमीटर का, ठीक है, चालीस सेंटीमीटर चौड़ाई का ब्रिक वर्क करा हुआ है। तो चालीस सेंटीमीटर चौड़ाई का ब्रिक वर्क है और हाइट कितनी है आपकी one point five zero metre, तो अपन ने one point five zero metre ले ली। तो इसके बाद आपने टोटल ब्रिक वर्क निकाल लिया अपार्टमेंट के अंदर five point six five six seven six seven six metre cube, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब आती है विंग वॉल के अंदर की बात। देखो विंग वॉल संख्या में कितनी है, चार है, इनकी लेंथ कितनी वन पॉइंट टू जीरो मीटर आपने देख रखी है, है ना, वन पॉइंट टू जीरो मीटर।
चालीस सेंटीमीटर दीवार की चौड़ाई, हाइट तो सेम रहेगी विंग वॉल की भी, तो इसकी भी क्वांटिटी आप निकाल लोगे, तीनों का मल्टीप्लाई करके क्वांटिटी निकाल लेंगे। पैरापिट अप टू कर्व, ठीक है, अप टू कर्व मतलब कर्व तक, कर्व क्या होता है पता है ना, कर्व एक्चुअली कुछ नहीं होता, रोड जब बनाते हैं ना, देखो इसके ऊपर तो अपने को फाइनली क्या बनाने, स्लैब ही, आपने स्लैब डाल दी ना, बताया था, मतलब स्लैब मतलब क्या, रोड जा रही थी, रोड के बीच में पुलिया आ गई तो वहाँ पास अपन स्लैब ये culvert बना दिया, रोड के बीच में नदी आ गई तो अपन वहाँ पास culvert बना दिया, नाला आ गया मतलब तो culvert बना दिया। अब यहाँ पास रोड तो चलनी, इसके ऊपर रोड तो मतलब गाड़ी वाड़ी चलेगी, तो गाड़ी चलेगी तो फिर पानी भी जमा होगा, पानी बरसेगा तो गाड़ी चलेगी, इसलिए अपन क्या करते हैं बीच में इसके थोड़ा सा रोड को क्या कर दें तो कर देते हैं ऐसे, बीच में ऐसे रोड को थोड़ा सा ऊँचा कर देते हैं कि पानी गिरे तो ऐसे निकल जाए और ऐसे निकल जाए, इसमें रुका ना रहे ताकि गाड़ी चलने वलने में दिक्कत ना हो, फिसले ना, ये सब चीज़ें होना, इसलिए इस, इस, इस वाले पार्ट की इस हाइट को बोलते हैं अपन क्या, कर्व, ठीक है, इसको बोलते हैं कर्व, ये होता है एक्चुअली कर्व। तो देख लो यहाँ पे क्या है, कर्व के अप टू कर्व तक की बात कर रहा है, है ना, अप टू कर्व तक की बात कर रहा है, तो अपन ने कहाँ तक कर लिया भाई, समझो बात को पहले। देखो यहाँ से दिखाई देगा एक्चुअली, ये इस पर तो नहीं दिखेगा, हाँ इसी पे दिखेगा, ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन पे देखो आप इसे, यहाँ पे देखो, ये देखो अपन ने कहाँ स्टार्ट किया था और एक पचास तक कर लिया है ना, तो तीस ये वाला हो गया और एक पचास यहाँ तक कर लिया अपन ने, अपने यहाँ तक कर लिया, ठीक है, यहाँ तक इस वाले पार्ट में आपने कर लिया है, क्लियर। अब अप टू कर तक, कर्व तक आपको करना है तो इधर साइड से आप देख लो, कर्व तक आपको करना है, ठीक है, कर्व तक आपको करना है, तो अपन ने यहाँ तक ऑलरेडी कर लिया है, ये वाले पोर्शन में कर लिया है, ये बीस का और दस का कर्व आपका, ठीक है, कर्व तक की बात कर रहा है तो दस सेंटीमीटर थिकनेस का कर्व है, कर्व की थिकनेस ये लिखा हो ना, ये दस सेंटीमीटर कर्व, ठीक है, थिकनेस, तो बीस का ये और दस का ये, तो थिकनेस टोटल कितनी हो गई, तीस सेंटीमीटर, ठीक है, थिकनेस कितनी हो गई आपकी, तीस हो गई। और जो अब यहाँ पास जो दीवार चौड़ाई लेंगे वो कितनी लेंगे, तो देखो दोस्त इसमें आपको इस वाले पार्ट में दिखेगा टोटल कितनी रहती है, जो आपकी जो स्लैब आप डाल रहे हो उसकी चौड़ाई कितनी है, चार नब्बे, लेकिन दस सेंटीमीटर तो एक कर्व का निकला वाला पोर्शन है, इसको अभी अपन अप टू कर्व तक ले रहे हैं, कर्व पर नहीं ले रहे हैं ना, कर्व तक ही ले रहे हैं, तो दस दस अभी इसको नहीं जोड़ेंगे, तो कितना बचा, दस दस माइनस कर देंगे तो four point seven zero metre, तो लेंथ पता चल गई, ठीक है, लेंथ भी पता चल गई आपको, ओके, लेंथ पता चल गई, लेंथ पता चल गई, और चालीस तो चौड़ाई है ही अभी, और ये दो दो दीवारें हैं और चार सत्तर आपकी लेंथ हो गई, तो यहाँ से आप टोटल क्वांटिटी फाइंड कर सकते हो, ठीक है, और हाइट आपकी कितनी, थर्टी सेंटीमीटर, बीस की वो वाली और दस का आपका कर्व, ठीक है। अब अच्छा इसके बाद आती है पैरापिट एबव कर्व। अब कर्व के ऊपर जा रहे हैं अपन, कर्व के ऊपर जा रहे हैं तो दीवार की चौड़ाई इस बार कम हो गई है, थर्टी की हो गई है, ठीक है, देख सकते हो आप इसको ईजिली, कोई दिक्कत नहीं। चलो दिखा देता हूँ मैं, कहाँ पास है भाई, यहाँ पे देख लो, यहाँ पास देखो, पहले चालीस की दीवार थी ना ये वाली, ये चालीस की दीवार थी, अभी कितनी हो गई, तीस हो गई है ना, तो कम हो गई, तीस हो गई। हाइट कितनी लेंगे, देखो टोटल तो साठ है, दिख रही है आपको यहाँ पे साफ साफ, टोटल कितनी यहाँ पास साठ है, लेकिन दस सेंटीमीटर ये वाली कर्व अभी अभी अपन अबव कर्व ले रहे हैं, लेकिन ये कोपिंग है, ये वाला पार्ट जो आपका कोपिंग कहलाता है, ठीक है, ये वाला पार्ट आपका क्या है, कोपिंग। तो कोपिंग का ले रहे हैं सेपरेट, इसलिए कोपिंग की बात अभी नहीं करेंगे अपन, सिर्फ अभी कर्व से कोपिंग तक के बीच की लेंगे। तो दस सेंटीमीटर कोपिंग का माइनस कर देंगे। देखो नहीं समझ रहे हो क्या आप लोग, बोल दिया करो यार आप, है ना, पर बोलोगे कैसे बताना, अब कमेंट में बोला करो ना, बोलते भी नहीं हो, अपने विचार भी नहीं बताते मुझे, दिल की फीलिंग्स वीलिंग्स बताते रहा करो ना मेरे को, कैसे सोचते हो, हाँ मतलब क्या मजनू वजनू तो नहीं बन गए हो, पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो, बताया करो ना थोड़ा सा मेरे को, हैं। चलो देखो, तो ये दस, अभी टोटल कितना साठ है, तो अपन अभी ये वाले, ये जो कोपिंग वाला पार्ट है इसको तो नहीं ले रहे, इसको अपन नहीं ले रहे, है ना, इसको भी सेपरेट करेंगे, तो कोपिंग से नीचे वाला पार्ट तक लेंगे तो वो कितना है आपका पचास कहलाएगा, ठीक है ना, पचास सेंटीमीटर, तो पचास सेंटीमीटर ले लेते हैं अपन, है ना, सही है ना। चलो जी देख लो, पैरापिट एबव कर्व, दो दीवारें हैं, दो है ना एबटमेंट आपके, ये दो पैरापिट हैं, और ये चार सत्तर तो आपकी लेंथ वही होगी, लेंथ पे कोई चेंज नहीं, तीस सेंटीमीटर आपकी दीवार की चौड़ाई है और पचास सेंटीमीटर हाइट, ठीक है भाई। इसके बाद पैरापिट, अब कोपिंग की बात करें अपन, देखो कोपिंग मैंने बोल दिया, अब कोपिंग की बात करेंगे तो टोटल लेंथ लेंगे चार नब्बे का, यहाँ से देख लो ये वाला पार्ट कोपिंग का इसलिए पूरा जोड़ देंगे अपन, तो चार नब्बे पूरी लेंथ ले लिए। इसके बाद अब चौड़ाई देखो बढ़ गई है, बढ़ी नहीं चाहिए, ये बाहर निकला वाला पार्ट है, टोटल अब चालीस हो गई चौड़ाई, चालीस चौड़ाई लेंगे, लेकिन डेप्थ यहाँ पास केवल दस सेंटीमीटर है, कोपिंग की डेप्थ बस लेंगे ना, नहीं समझ रहे हो, चलो एक बार फिर समझाते हैं। देखो ये जो अब इसकी चौड़ाई है, इसकी चौड़ाई है ये कितनी है चालीस, इसकी डेप्थ कितनी है, डेप्थ देखो ये वाली डेप्थ की बात कर रहा हूँ, तो ये दस ही है, तो दस सेंटीमीटर, तो दस सेंटीमीटर डेप्थ, चौड़ाई चालीस और लंबाई चार नब्बे, बस आपस में मल्टीप्लाई कर लो और क्या है ना, तो चार नब्बे चालीस और दस, ठीक है भाई, और दो दीवारें इसलिए दो का मल्टीप्लाई। अब बात करेंगे डिडक्शन की। डिडक्शन ये कि यार जहाँ पास आपकी स्लैब नहीं थी वहाँ पास भी तो आपने मान दिया ना कि वहीं पास भी दीवार है, ब्रिक वर्क किया तो माना था ना स्टार्ट पे, याद करो, अरे याद करो, यहाँ पे, यहाँ पे क्या था बीस सेंटीमीटर की, यहाँ पे तो एक्चुअली स्लैब है, पर आपने क्या मान लिया भाई यहाँ से यहाँ तक आपने दीवार ही मान ली, गलत बात है ना, ऐसा नहीं करते। तो क्या करेंगे यहाँ पे दीवार माइनस, मतलब स्लैब जो है उसको माइनस कर देंगे। अब कितना माइनस करेंगे, कितना डिडक्शन करेंगे, तो डिडक्शन कितना करेंगे देखो इसके अंदर कि आ, बे, बे, तो टोटल स्लैब कितने पर डाली हुई है अपन ने, पहले तो देना पड़ेगा, तो चार पे डाली हुई, जितनी लंबी आपकी अबटमेंट पूरे पे डाले होंगे, और इस जो बीयरिंग है वो कितनी कितनी है अंदर, बीस सेंट, कितनी बीयरिंग है, थर्टी सेंटीमीटर की बीयरिंग, ये देखो थर्टी सेंटीमीटर की बीयरिंग माने थर्टी सेंटीमीटर ये अंदर रखी हुई है, ठीक है, नहीं टोटल ओके ओके हाँ थर्टी सेंटीमीटर की आपकी बीयरिंग है, ठीक है, तो थर्टी सेंटीमीटर एक तरफ, थर्टी सेंटीमीटर दूसरी तरफ, क्लियर जी, बोलो ना हाँ।
ठीक है, ये दो तरफ रखी हुई है दोनों अबेटमेंट पर, चार अस्सी की चौड़ लंबाई का तीस सेंटीमीटर अंदर गया हुआ है, इसलिए तीस सेंटीमीटर कर रहे हैं। डेप्थ कितनी है, बीस सेंटीमीटर, मतलब चार अस्सी इंटू तीस इंटू बीस इतने की जगह पर अपन ने क्या मान लिया कि ब्रिक हो, इतने पे जगह पर ब्रिक मान लिया अपन, लेकिन एक्चुअली में वहाँ पास क्या है, वहाँ पास क्या है आपका स्लैब है, इसलिए अपन इसको माइनस कर रहे हैं, इतना एरिया अपन माइनस कर देंगे टोटल ब्रिक वर्क में, ठीक है। तो इतना अपन ने माइनस कर दिया, ये आपका डिडक्शन हो गया। अब इतना आपका इतने स्टेप तो आपके बहुत ही प्यार से मैंने समझा दिए, बहुत अच्छा से आपको समझ में भी आ गया होगा। अब क्या है अगला क्या है, R C C work one two ratio का फोर स्लैब इन स्टील। अच्छा, अब इसके बाद आती है स्लैब की, आरसीसी स्लैब की। देखो आरसीसी स्लैब के बारे में आपको बता दूं मैं, कितने पर डाला गया है, चार अस्सी पे, चार अस्सी तो लेंथ थी अबटमेंट की। इसके बाद उधर दो दस है, देखो कैसे दो दस है। हम्म, आ जाओ जी यहाँ पे, कैसे पे एक्चुअली थोड़ा सा इसको ऐसा करते हैं, देखिए वीडियो की लेंथ ज़्यादा हो जाए तो आप इसको ना फर्स्ट फाइव पे देख लिया करो, है ना। बट देखो चार अस्सी ये वाली है और ऐसे डाली गई है यहाँ से लेके यहाँ तक, तो वन पॉइंट फाइव जीरो तो ये है, और इधर कितना है चालीस, चालीस है ना, हाँ ठीक है, चालीस इधर है और चालीस इधर है, तो कितना हो गया बताओ, सॉरी सॉरी तीस तीस की बीरिंग है ना, दीवारों पर कितना तीस तीस की बीरिंग, अभी तीस माइनस कितना तीस तीस का, तो इधर तीस की बीरिंग और इधर तीस की बीरिंग, तो देखो वन पॉइंट फाइव जीरो तो अंदर अंदर है भाई, वन पॉइंट फाइव जीरो अंदर है, तीस इधर जाएंगे तीस इधर जाएंगे, total two point one zero हो गया क्या, हो गया ना, हाँ तो बस वही तो किए यहाँ पे। एक की slab four point eight zero, two point one zero और थिकनेस कितनी है ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो यहाँ से अपन टोटल क्वांटिटी फाइंड कर लेंगे, बस क्लियर है। अच्छा, अब इसके बाद इस स्लैब में मेन बार्स कितने लगे हुए हैं, मतलब बार कितने हैं उनकी बात कर लेते हैं। देखो भाई स्लैब कितने का है पहले समझ लो, स्लैब का खाका four point eight zero, two point one zero, ऐसे ही स्लैब ना मेन बार हमेशा छोटे स्पान पर लगती है, इसलिए मेन बार ऐसे ऐसे लगी होंगी। डिस्ट्रीब्यूशन बार हमेशा लॉन्ग स्पान पे, इसलिए ऐसे ऐसे लगी होंगी, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं ना। अल्टरनेटिव बेंटअप बार लगी हुई है, आप इसकी डिटेलिंग देख सकते हो अपने इस वाले एलिवेशन वाले पार्ट पे देख लो। ट्वेंटी एम एम का डायमीटर बार है, तीस सेंटीमीटर सेंटर टू सेंटर है, अल्टरनेटिव बेंटअप बार लगी हुई है, ठीक है। वैसे अगर देखा जाए तो मेन बार आपके बीस सेंटीमीटर के हैं, बीस एम एम के हैं और पंद्रह सेंटीमीटर सेंटर टू सेंटर पर। लेकिन अगर अल्टरनेटिव बेंटअप की बात करें तो भाई एक सीधा एक बेंटअप, एक सीधा, अगर दो, दो एक बेंटअप और एक सीधा के बीच की है पंद्रह सेंटीमीटर, तो एक दो सीधे सीधे के बीच कितनी हो जाएगी तीस सेंटीमीटर, वही वाली बात यहाँ पास कही गई है, ठीक है। और बेंटअप के बीच भी तीस तीस सेंटीमीटर, और डिस्ट्रीब्यूशन बार का जो डायमीटर है वो भी आपको दिया हुआ है कहीं पे, ठीक है, वो दिखा रहे हैं कहाँ पे दिया हुआ, बाकी तो अभी मेन बार की बात कर लें, ठीक है। देखो मेन बार की सबसे पहले तो बात करेंगे मेन स्ट्रेट बार की, जो कि थर्टी सेंटीमीटर सेंटर टू सेंटर पर लगी, ठीक है। इससे पहले मैंने स्लैब वाला केस आपको पढ़ा रखा था, तो आपके लिए बाएं हाथ का खेल है ना, अगर आपने वाला वीडियो देखे नहीं देखे तो जाइए यूट्यूब पर देखिए।
तो क्या है, हाँ क्लियर। तो आपको क्या करना है, चार अस्सी वाले पे लगी हुई है ना, चार देखो मेन बार आपकी लगी ऐसे ऐसे पे है ना, मतलब लगी तो दो दस वाले पे है, लेकिन अपने को नंबर निकालने इसलिए चार अस्सी वाले लेना पड़ेगा, ठीक है। तो चार अस्सी और बटे का स्पेसिंग कर देंगे तो टोटल नंबर ऑफ बार आएँगे, प्लस वन कर दिए तो मतलब इतना करेंगे तो स्पेसिंग आई, प्लस वन कर दिए तो नंबर ऑफ बार आ गई। टोटल कितने आ रहे हैं, सत्रह नंबर ऑफ बार, ठीक है। अब सत्रह नंबर ऑफ बार्स आ रहे हैं, अब इनकी बार की लेंथ निकालनी पड़ेगी। लगी कितनी लेंथ पर है, दो दस वाली पे लगी ना, तो दो दस दोनों तरफ को हुक माइनस कर दो, दो साइड कवर पहले माइनस कर दो, ठीक है। तो साइड कवर अपन कितना लेते हैं भाई, चार सेंटीमीटर एक तरफ का, तो दो इंटू चार कितना हो गया, आठ centimetre, zero point zero eight, ये माइनस कर दो, और प्लस का दोनों तरफ हुक को माइनस कर दो, हुक जो हुक प्लस कर दो, तो हुक कितना लेते हैं, एक तरफ का नौ डी, दोनों तरफ का अठारह डी, अठारह इंटू डी कितना बीस एम एम का, यानी जीरो पॉइंट टू जीरो। इसको कर लो, यहाँ से टोटल लेंथ मिल जाएगी आपको। टोटल लेंथ कितनी आ रही है आपकी, two point three eight, two point three eight पर चल गई, डायमीटर पता ही है, तो आप अब मैं यहाँ पर सीधे जुगाड़ बता रहा हूँ आपको, पाई बाई फोर इंटू का डी, डी कितना है आपका, zero point zero two zero का होल स्क्वायर। ये हुआ एरिया, ये हुआ लेंथ, एरिया इंटू लेंथ क्या हुआ, वॉल्यूम, वॉल्यूम में मल्टीप्लाई करो डेंसिटी का, डेंसिटी कितनी अठहत्तर पचास, तो डायरेक्ट आ जाएगा इसका वेट, ठीक है। वेट में सत्रह का मल्टीप्लाई करके सत्रह बार का वेट है, ये बात सही है नहीं? चलो जी इतनी हो गई। अब इसके बाद बात करेंगे बेंटअप बार की। देखो बेंटअप बार हमेशा आप बेंटअप बार जो है स्ट्रेट बार से एक कम ले लिया करो, सीधी सी बात है, तो सोलह बार ले लो। अब इसकी लेंथ निकालनी इंपॉर्टेंट है, तो देखो लेंथ स्ट्रेट बार और बेंटअप बार में सिर्फ एक अंतर होता है, क्या, बेंटअप डेप्थ ऐड करनी होती है, भाई सीधी बार जा रही है अब ऐसे मुड़ गई है, तो ये जो डेप्थ है वन डेप्थ इसको ऐड कर दो बस, बाकी लेंथ सेम रहती है। तो ये डेप्थ कितनी होगी, मतलब टोटल स्लैब की डेप्थ कितनी है ट्वेंटी, दोनों तरफ का चार चार कवर माइनस कर देंगे तो बीच का कितना बचा सोलह सेंटीमीटर, तो सोलह सेंटीमीटर और जोड़ दो इसमें, तो दो टू पॉइंट थ्री एट था उसके लिए प्लस सोलह और ऐड कर देंगे तो टू पॉइंट फाइव फोर, ये टू पॉइंट फाइव फोर हो गया आपका, ठीक है। चलो मैं एक बार फिर समझाता हूँ। टू पॉइंट थ्री एट था स्ट्रेट बार के लिए, वन डेप्थ ऐड करेंगे, वन डेप्थ मतलब चार चार, वन डेप्थ टोटल स्लैब की कितनी है ट्वेंटी, तो चार सेंटीमीटर ऊपर का कवर चार सेंटीमीटर नीचे का माइनस कर दो, तो कितना बच गया आपका सोलह सेंटीमीटर, तो सोलह और जोड़ दो इसमें सोलह सेंटीमीटर, तो कितना आ गया टू पॉइंट फाइव फोर मीटर, ठीक है, two point five four metre आ गया, क्लियर। तो two point five four metre आपकी लेंथ आ गई। बाकी आपकी जो वही पाई बाई फोर इंटू का डी स्क्वायर इंटू अठहत्तर पचास करके आप पाई बाई फोर इंटू का डी स्क्वायर इंटू अठहत्तर पचास यहाँ से आप करके और इसका इससे मल्टीप्लाई करके सबसे आप क्वांटिटी निकाल सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब टेन एम एम डायमीटर का आपका डिस्ट्रीब्यूशन बार लगा हुआ है, अब इसका भी आपको नंबर निकालना है। डिस्ट्रीब्यूशन बार आपका इस बार कैसे लगा हुआ है भाई, ऐसे मान लो ये दो दस है आपका, तो ऐसे ऐसे लगा हुआ ना, तो ऐसे निकालेंगे इस बार टू पॉइंट वन जीरो और divided by zero point one zero, space sorry sorry spacing कितनी, पच्चीस सेंटीमीटर स्पेसिंग इसकी, ठीक है, टू पॉइंट वन जीरो और पच्चीस सेंटीमीटर की स्पेसिंग और प्लस वन कर दोगे तो आपका आ जाएगा नंबर ऑफ बार कितने, नौ आएगा। और इसको अब इसकी लेंथ निकालनी है तो लेंथ कितने पे जाएगी, फोर पॉइंट एट जीरो वाले पे लगी हुई है, माइनस का दोनों तरफ कवर करेंगे, दोनों तरफ कवर माने eight centimetre, zero point zero eight, eight centimetre दोनों तरफ कवर और प्लस करेंगे दो हुक ठीक है, दो हुक यानी कि दो इंटू नौ इंटू का डी और प्लस बस हो गया, इतना ही करना। इतना करने के बाद आप यहाँ से लेंथ निकाल लो, लेंथ निकल कर आएगी आपकी फोर पॉइंट नाइन जीरो, ठीक है, फोर पॉइंट नाइन जीरो और फिर वही पाई बाई फोर और इंटू का डी कितना है इसका, दस से एम एम का डायमीटर ना, का होल स्क्वायर, तो ये बना एरिया इंटू का लेंथ कितना है आपको फोर पॉइंट नाइन जीरो, तो एरिया इंटू लेंथ वॉल्यूम अठहत्तर पचास का मल्टीप्लाई करो तो आ गई डेंसिटी। बस इतना करने के बाद इसका टोटल क्वांटिटी निकाल सकते हो। अच्छा, अब इसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन टॉप बार्स, टॉप में भी लगी होंगी, तो टॉप बार्स कितनी लगी होंगी भाई, चार बार लगी हैं, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन बार चार लगी हुई हैं और यहाँ से भी इसका सेम प्रोसीजर, लेंथ सेम होगी, है ना, तो इसको फाइंड कर सकते हो ऐसे। इसके बाद तो सारे कुछ मैंने स्लैब में डिटेलिंग पढ़ा चुकी है, आप वहाँ से भी आइडिया लग गया होगा, वहाँ से भी आप कर सकते हो इसको, ठीक है, इसकी कोई दिक्कत नहीं। चलो इसको नहीं समझे, चार बार टॉप बार पे दिखाता हूँ, एक मिनट रुक जाओ, कैसे लगी हुई, ठीक है, यहाँ पे ये जो बार गई ना, ऐसे मुड़ के ये गई और ऐसे मुड़ के ये गई, तो यहाँ पास दो बार, यहाँ पास दो बार ऐसे लगी हुई, इसलिए चार बार है, ठीक है। अब ये कैसे चार बार ही क्यों लगी, तो इसमें कहीं कि हर स्लैब में तो डायरेक्टली आपको देख सकते हो, नहीं देख पा रहे हो तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा पता है, देखना पड़ेगा कि ये वाली जो होती है लेंथ, ये होती है आपकी एल बाई फाइव और ये वाली भी होती है एल बाई फाइव, तो जो टोटल स्पान है उसके बटे पाँच करके और फिर स्पेसिंग से डिवाइड कर लो, तो जितने बार आएंगे, जैसे मान लो टोटल स्पेस कितनी है वन पॉइंट फाइव है और प्लस का बीस इधर बीस इधर दोनों तरफ की ओवरलैपिंग जोड़ देते हैं तो कितना, तीस तीस की ओवरलैपिंग, नहीं नहीं बीस की, ओके ओके तीस की, तीस की, तीस तीस की, तो कितनी होगी टू, दो दस हो गई ना टोटल, दो दस में से उसको पाँच से भाग दो, दो दस को पाँच से भाग दो कितना हो जाएगा, चालीस, पैंतालीस, ठीक है पैंतालीस, चवालीस हो गया actually, zero point four four. अब जीरो पॉइंट फोर फोर को पच्चीस से डिवाइड करो, जीरो पॉइंट फोर फोर को जीरो पॉइंट टू फोर से डिवाइड करो तो समथिंग कितनी, दो बार आ रही है ना, तो दो बार एक तरफ, दो बार एक तरफ, ऐसे करके चार ऊपर लगी हुई, ठीक है। सोच रहा कंफ्यूज ना हो जाओ ना यार आप, देखो क्वालिटी के साथ मैं कंप्रोमाइज़ नहीं करता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। टाइम ज़्यादा लगता है लेकिन आपको क्वालिटी बेस्ट देना चाहता हूँ, डाउट आपके में ना होना चाहिए, ठीक है, तभी तो कुछ पढ़ाने का मेरा आइडिया है। और अगर आपको मेरा कंटेंट रियल में पसंद आता है ना तो लेक्चर को शेयर ज़रूर किया करो यार, ठीक है, और अपने सारे दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाया करो। ओके जी, इतनी बातें आपको समझ में आ गई ना। अब देखो आगे क्या है, इसके बाद क्या है आपका, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद सीमेंट कंक्रीटिंग की को वेरिंग कोट करिए, ठीक है। वेरिंग कोट आपको यहाँ से दिखाई देगा, चलो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको, ये देखो पे आपको साफ साफ लिखा हुआ टेन सेंटीमीटर का वेरिंग कोट, अब कितने पे लगा है, फोर मीटर पे लगा हुआ है और दस सेंटीमीटर थिकनेस है, बस कर सकते हो ईजिली। चार मीटर पे लगा है और दो तीस उधर साइड है, मतलब ये वाली डायरेक्शन इसकी कितनी है टू थर्टी, ठीक है, टू थर्टी इसकी ये वाली डायरेक्शन है और दस सेंटीमीटर का आपकी इसकी थिकनेस है। ये टू थर्टी कहाँ से है ये भी दिखा देता मैं, चलो हाँ ओके जी। देखो आ, ये एक पच, एक पचास अंदर अंदर है, चालीस चालीस इधर और जोड़ लो, क्योंकि पूरी पूरे जितने पे रोड है अपन पूरे पे एक बीरिंग कोट कर रहे हैं ना, पूरे चौड़ाई पे इतने पूरे कर रहे हैं, तो एक पचास और चालीस कितना दो तीस हो गया, ये दो तीस हो गया, और इधर साइड कितना है आपका चार मीटर ये वाला था, बस ओके चलो लास्ट लास्ट स्टेप इसका और बचा क्या? Cement pointing one ratio two ratio wall ठीक one point two in walls. देखो दोस्तों, सब आपके पेपर में नहीं पूछते हैं, एक ही दो चार स्टेप पूछते हैं, बट पढ़ना तो सब पड़ेगा ना, पता नहीं ना कौन सा पूछ लें आपको, इसलिए मेरा काम सब पढ़ाना। बाकी आप आपसे एक ही दो मतलब इतने सारे नहीं आते पेपर में, दो ही तीन पॉइंट पूछते हैं। इंपॉर्टेंट वही earth work, cement concreting, brick work, यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलो इसको भी देख लो। तो फेस वॉल कितना दिया हुआ आपका, ten centimetre ground level up to ten M M coping inner of parapet of excluding. अच्छा देखो, सबसे पहले देखो अपन क्या करने वाले हैं, पॉइंटिंग करने वाले हैं, ठीक है। क्या करने वाले हैं, पॉइंटिंग, ठीक है। Ten centimetre below ground level up to bottom of coping, को बॉटम ऑफ कोपिंग मतलब बॉटम ऑफ कोपिंग समझते हो? चलो दिखा में, ठीक। दस सेंटीमीटर ग्राउंड लेवल के नीचे से लेकर के कोपिंग कहाँ तक है आपका, यहाँ तक, ये पूरी हाइट पर बाहर बाहर दोनों तरफ, दोनों तरफ, ठीक है, इधर भी और इधर भी, ये वाली दीवार पर भी और ये वाली दीवार पर प्लास्टिंग यानी कि पॉइंटिंग करनी है, ठीक है। तो उसकी बात कर रहा है ये, तो उसके लिए कितना लिया आपने, उसके लिए ले लिया आपने यहाँ पे, इधर आ जाओ, four point seven zero length हो गई आपकी, ठीक है, कोपिंग के नीचे तक ले रहे हैं तो four point seven zero length हो गई, ठीक है भाई। दो दीवारें हैं और कितनी की चौड़ाई पे कर रहे हैं, टोटल कितनी की चौड़ाई पे कर रहे हैं, टू पॉइंट वन जीरो पे, ठीक है, टू पॉइंट वन जीरो पे। ये चीज़ मेरे को लगता है समझ में नहीं आ रही, जस्ट वन मिनट ना, मैं थोड़ा सा और अच्छे से देखो दोस्त, आपको वहाँ पास दिख रहा है ना क्या, एक्चुअली दस सेंटीमीटर ग्राउंड लेवल के नीचे से लेकर के कोपिंग तक के बीच की इस दीवार की हाइट हो गई जितनी उसमें, और प्लस इसकी लंबाई कितनी आपने कितनी ली है, फोर पॉइंट सेवन जीरो, इतनी लंबी, मतलब ये जो लंबी दीवार है और जो हाइट ऊंचाई वाली, ऊंचाई एक्चुअली ऐसे आ रहा है, मान लीजिए ऊंचाई है, ये वाली हाइट है, ये वाली लंबी दीवार है, तो ये लंबाई आपकी फोर पॉइंट सेवन जीरो और हाइट आपकी यहाँ से लेंगे, हाइट कितनी हो जाएगी, दस सेंटीमीटर नीचे से लेकर के पूरी अप टू कोपिंग तक, तो कितनी हो गई, दस सेंटीमीटर नीचे, एक तीस ये और बीस ये और कोपिंग तक पचास ये, टोटल मिलाकर हो गई दो दस और ये चार सत्तर आपकी ये वाली हाइट हो गई, ठीक है। तो इस प्रकार से ये फेस की दीवार पर ऐसे दो दीवारें होंगी, एक इधर, तो दोनों दीवार पर अपन कर रहे हैं इसकी क्या पॉइंटिंग, ठीक है, ये दोनों दीवार पर कर रहे हैं। ये तो पहला वाला केस हो गया, ये वाले केस की बात हो गई, ठीक है। इसकी टोटल निकालेंगे मीटर स्क्वायर, ठीक। Inner side of parapet excluding coping, अंदर साइड पैरापिट, अब तो बाहर साइड की बात हो गई, अब अंदर साइड की बात कर लेते हैं, किसके अंदर से पैरापिट की बात कर रहे हैं, ठीक है, अंदर साइड के बात कर रहे हैं, मतलब इसकी बात कर रहे हैं अपन, ओके, इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ से यहाँ पे इतने वाली हाइट की बात हो रही है, ठीक है, इस वाली हाइट की बात हो रही है टोटल, कोपिंग को छोड़ करके, कोपिंग को छोड़ करके, तो कोपिंग को छोड़ देंगे तो दस सेंटीमीटर तो पहले साठ में माइनस हो जाएंगे, ये साठ है ना आपकी हाइट दिख रही है आपकी, ये आपकी कितनी है, ये वाली साठ है, दस कर देंगे तो ये वाली कितनी हो जाएगी आपकी पचास, है ना। तो पचास आपकी कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से लेकर के, और ये जो इधर साइड आ रहा है आप अपन ले कहाँ से रहे हैं, यहाँ तक ले रहे हैं, यहाँ से, तो इधर का तीस और जुड़ जाएगा, तो पचास और तीस कितनी हो गई, अस्सी। चलो इधर से दिखाता हूँ, इधर से ही क्लियर दिखेगा आपको। ये देखो, देखो ये वाला जो पार्ट है आपका, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है इसकी हाइट कितनी, बीस ये है, दस की क्या है, कोपिंग है ये वाली पार्ट, तो टोटल कितने हो गई ये तीस हो गया। और टोटल ये वाली कितनी है आपकी साठ है, दस अपन कोपिंग का माइनस कर देंगे तो कितना लेंगे पचास, तो पचास और तीस अस्सी, तो हाइट कितनी हो गई अस्सी इस बार, ठीक है, हाइट कितनी हो गई आपकी अस्सी। और वो है क्या बोलते हैं लेंथ इसकी वो फोर पॉइंट सेवन जीरो, तो यहाँ से आप टोटल निकाल सकते हो, ठीक है। अब coping inner edge, top edge और आउटर एज सब कुछ मिला के देखो, कोपिंग ऐसे है आपकी, ऐसे, ये आपकी चालीस, ये आपकी दस, ये आपकी दस, ठीक है, और ऐसे ऐसे ये वाली भी दस निकली, ये पाँच निकली हुई है, ठीक है, पाँच ये बाहर निकली, पाँच ये बाहर। अब सबको जोड़ दो चारों तरफ, तो ये चालीस प्लस दस और प्लस दस प्लस पाँच और ये प्लस पाँच, तो कितना हो गया बताओ, चालीस और बीस साठ हुआ कि नहीं हुआ, और दस इधर भी जोड़ दे पाँच पाँच को तो सत्तर हो गए, तो टोटल इसकी विड्थ कितनी होगी, सत्तर हो गई ना, तो ये वाली सत्तर विड्थ ले लिया है। और लेंथ कितनी है आपकी इस बार पूरी देखेंगे तो फोर नाइन्टी है, दस कोपिंग का भी जोड़ दिया दोनों तरफ, चार सत्तर था, दस दस और जोड़ दिया तो नब्बे हो गया, ठीक है। तो ऐसे करके इसमें निकाल देना है। ओके जी, अब इसके बाद इंड ऑफ पैरापिट, ठीक है, पैरापिट के इंड में, इंड ऑफ पैरापिट में, और एक मिनट, ओके दोस्तों, तो चलो कहाँ पे थे अपन, हाँ ठीक है, ये वाला इंड ऑफ, अच्छा इसकी यहाँ तो आपको समझ में आ गया ना ये वाले रीजन पे। अच्छा end of parapet, end of coping और एंड्स ऑफ कोपिंग तक, ठीक है। देखो ये चीज़ जो थी अपन ने इसको जो निकाला, ठीक है, ये जो वाला जो रीजन था ये वाला था जो, जो पैरापिट बना हुआ है किसके ऊपर, अपार्टमेंट के ऊपर, ठीक है, बात क्लियर। अब जो विंग वाल के ऊपर बने हुए हैं उनकी बात कर लेते हैं। देखो विंग वाल आपके चार हैं, तो इनकी भी चार, ठीक है। अब देखो इसके अंदर क्या है, चार है। अब देखो पहली चीज़ इसके अंदर ऐसे समझते हैं अपन, ठीक है, अच्छा अच्छा ओके, इसकी बात देखो कैसे बनाएंगे अपन, ठीक है, यहाँ तक की बात हो रही है, ठीक है, यहाँ पास की ये जो चालीस सेंटीमीटर की दीवार है और बीस की हाइट, ये फर्स्ट हो गया आपका। फिर ये जो तीस सेंटीमीटर की दीवार है और ये साठ की है ना, तो साठ में कोपिंग भी जोड़ा हुआ है, तो कोपिंग को अपन सेपरेट कर रहे हैं, तो पचास लेंगे, दो कोपिंग के दस माइनस कर दो तो पचास ये वाला, तो तीस बाई पचास, चालीस बाई बीस और दस बाई चालीस की कोपिंग है ना, तो चालीस, ये तीन केस हैं, ठीक है, इन तीनों का ही वहाँ पास अपन ले रहे हैं, ठीक है। तो क्या क्या है आपके, चार हैं, तो चालीस बाई तीस, चालीस बाई बीस, तीस बाई पचास और चालीस बाई दस, ये दस है, ठीक है, दस। तो ऐसे करके अपन सभी का निकाल लेंगे, ऐसे करके चार चार हैं इसलिए चार का मल्टीप्लाई कर दिए। अच्छा अब एक चीज़ इसमें आपको लेना पड़ेगा, रेक्टेंगुलर ओपनिंग माइनस करनी पड़ेगी, ठीक है। रेक्टेंगुलर ओपनिंग जो भी बीच में निकला हुआ दीवार, आपने क्या माना, टोटल दीवार मान ली ना सॉलिड पूरी उसको, तो बीच में जो ये रेक्टेंगुलर ओपनिंग इसको माइनस करनी पड़ेगी भाई, है कि नहीं, ये वाली।
ओपनिंग है ना, ये वाली ओपनिंग को आपको माइनस करना पड़ेगा। ये कितना है आपका, ये आपको 150 दिख रहा है साफ साफ, ये 150 इधर है और हाइट कितनी है 1 मीटर ये और 30 सेंटीमीटर के नीचे तो 1.30। तो इतनी रेक्टेंगुलर ओपनिंग अपन यहाँ से माइनस कर देंगे। इतने पर अपन ने पॉइंटिंग नहीं करी ना, लेकिन अपन जोड़ सब लिए, ठीक है भाई, इसको माइनस कर दिया अपन ने, क्लियर। तो ये हो गया माइनस यहाँ से दोनों साइड, ठीक। अच्छा अब इसके बाद क्या है, एक ट्रायंगुलर पोर्शन में इधर साइड अर्थवर्क इधर भरा हुआ, ठीक है। देखो इधर साइड आ जाओ, अपन ने क्या है कि इसकी दोनों दीवार पर पॉइंटिंग अपन किए हुए हैं, इस पूरी दीवार पर यहाँ से मान लिया, लेकिन ये जो ट्रायंगुलर पोर्शन में दोनों तरफ भरा हुआ इधर भी होगा और इधर भी ऐसे ऐसे होगा ना, ऐसे। इधर तो आपने वर्क भर दिए, इधर साइड तो आप नहीं करने वाले हो क्या, ए, इधर तो आप एक्सकेवेशन नहीं करने वाले हो, ए सॉरी पॉइंटिंग नहीं करने वाले क्योंकि मिट्टी भरी हुई है। तो इधर भी दोनों तरफ का ये एरिया माइनस करना पड़ेगा। ये कितना है आपका, ये कितना है आपका 1.30 इसकी हाइट है और इसका बेस भी 1.30 है, ठीक है। तो आपको पता है कि ट्रायंगुलर का एरिया कितना होता है, ट्रायंगुलर का एरिया कितना होता है, one point base into height होता है ना, one point two base into height, दोनों तरफ करके टू इंटू मल्टीप्लाई कर दिए। टू टू क्यों किए, क्योंकि इधर की दीवार इधर की दीवार दोनों तरफ ऐसे ट्रायंगुलर पोर्शन बनेगा ना, ऐसे और ऐसे दोनों तरफ बनेगा, इसलिए दो किए हो, ठीक है। और ये क्या है आपका वन पॉइंट वन एक बटे दो बेस इंटू हाइट, इतना एरिया इससे माइनस कर दिया और जितनी पॉइंटें होंगी उसमें से ये दोनों माइनस करने के बाद बाकी निकाल दिया, ठीक है। तो ऐसे करके आप इसका टोटल पॉइंटिंग वर्क भी निकाल सकते हो, ठीक है। अच्छा इतना निकालने के बाद आपको क्या करना है, इन सब के रेट देखने पड़ेंगे, ठीक। अगर पेपर में पूछता है तो नहीं पूछता तो कोई दिक्कत ही नहीं, पूछता है तो फिर आपको इनके रेट पता होना चाहिए, रेट आप देख लेना बुक से ही, ठीक है। बुक से ही रेट दिए हुए हैं और जितने जितने पर मीटर के ऊपर इनके रेट है उससे मल्टीप्लाई करके आप इसकी टोटल कॉस्ट बता सकते हो। कॉस्ट में से फिर पाँच परसेंट आप कंटिजेंसी जोड़ के टोटल कॉस्ट में से पाँच परसेंट टोटल कॉस्ट का पाँच परसेंट कंटिजेंसी जोड़ करके टोटल ग्रैंड टोटल निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं इस पर, ठीक है। देख लो इसको आप आराम से, इस मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो डैम का डिजाइनिंग वो आपकी कंप्लीट हुई। बस एक ही चीज़ कहूँगा दोस्त, अगर मेरा कंटेंट आपको पसंद आता है तो दिल से वीडियो को लाइक करके कमेंट ज़रूर किया करो, बताया ज़रूर करो कि आपको और क्या सुधार चाहते हो इसमें। और हाँ, वीडियो को शेयर ज़रूर किया करो अपने सारे दोस्तों तक। और अगर चैनल पर नए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके जाना, ताकि आगे आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहें, है ना, नोटिफिकेशन मिलता रहे, कोई मिस ना हो। ओके चलो, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखो। Okay, take care and bye.